ये टेस्टी आइसक्रीम देख के आप सोच रहे होंगे कि इसमें कुछ मैंने ऐड किया है रंग वगैरह, लेकिन ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। मैंने बनाया है इसे सिंपल दूध से और इसे मैंने चीनी इस तरह की डाली है जिससे इसका लुक इस तरह आया है और बहुत ही टेस्टी लगेगी। सिंपल दूध, चीनी और घर में ही रखे हुए सामानों से आप इस आइसक्रीम को तैयार कर सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी गर्मियों की सबसे बेस्ट रेसिपी आइसक्रीम की। इसे सिर्फ रात भर फ्रिज में रखना है और सुबह इसे आप एंजॉय कर सकते हैं, इतनी ये टेस्टी होती है। बनाना बनाना तो इसे मिनटों का खेल हो जाएगा। तो ये देखिए सिंपल से दूध है, ज़्यादा उबाला भी नहीं आया है, एक उबाला आया है और मैंने ये दूध की जो मलाई है मैंने उसे निकाल ली है और मलाई निकालने के बाद मैं इसका बाद में यूज करने वाली हूँ। तो सबसे पहले एक खाली बर्तन लेने हैं मोटे तले वाले और उसमें मैंने डाले हैं चीनी। ये देखिए चीनी को कैरेमलाइज करना है, तभी इसका जो आइसक्रीम का जो कलर है, कलर बिल्कुल ही परफेक्ट आएगा। और ठेले वाले कुल्फियों वगैरह में जो बनाते हैं ना, बस यही तरीके का इस्तेमाल करते हैं। और बहुत बार आपने कई बार वीडियो में देखी होगी अलग अलग तरीके की चीनी को पीस के बनाते हैं, लेकिन मैं आपको सिंपल तरीका बताने वाली हूँ। तो चीनी को ये देखिए अच्छी तरह से पहले घुला देने हैं और गैस में अच्छी तरह से चला लेने हैं। ये देखिए गैस में जैसे ही चढ़ेंगे ना अच्छी तरह से ये घुल जाएंगे और अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी। और चीनी अपना कलर छोड़ रही है, ज़्यादा जलाना बिल्कुल भी नहीं है। चीनी का परफेक्ट कलर आ चुका है जितना चीनी लेना है। उसके बाद आप तुरंत ही उसमें डाल दें दूध। ये देखिए दूध को मैंने बहुत ज़्यादा नहीं उबाला है, बस एक उबाला मेरे दूध आया था। और ये देखिए दूध को थोड़े से गाढ़े रहेंगे तो आपके आइसक्रीम थोड़े जल्दी बनेंगे, लेकिन एक ही उबाला मेरा दूध आया था और मैंने उसी में डाल दिए हैं। अब आपको हाथों को रोकना बिल्कुल भी नहीं है, अच्छी तरह से पतीले को पकड़ लेना है और आराम से दूध में जितने भी चीनी घुली है ना सभी को अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए धीरे धीरे आपको अच्छी तरह से स्क्रैच करना है और जितने भी चीनी है जैसे जैसे ये गर्म होगी ना दूध, वैसे वैसे चीनी सारे पिघल जाएंगे और अच्छा सा दूध का कलर भी आ जाएगा। अगर आपने कभी ये तरीका अपना जाया नहीं है तो ये आप ज़रूर करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनती है। और हाँ दोस्तों, अगर मेरे बताने का तरीका आपको पसंद आता है तो एक लाइक अभी ही कर दे। अगर आप भी घंटों घंटों मेहनत करके दूध को उबालते हैं, पकाते हैं और आइसक्रीम बनाती है तो वो आइडिया छोड़ दीजिए, ये बहुत ही सिंपल आइडिया है। और दूध को गाढ़ा कैसे करें वो भी आज मैं तरीका बताने वाली हूँ। तो ये देखिए दूध को अच्छी तरह से मैंने चीनी को सभी को मिक्स कर दिया है और दूध में मेरे चीनी अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। फिर मैंने लिए हैं मावा। ये देखिए थोड़े से मावा है, 50 ग्राम के करीब मैंने मावा लिए हैं और लगभग डेढ़ पाव के करीब मेरे पास दूध थे। ये देखिए 50 ग्राम मावा को मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस करके ले लिया है। इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और जो आइसक्रीम है वो बहुत जल्दी गाढ़ी हो जाएगी। घंटों जो मेहनत होते हैं दूध को अच्छी तरह से गर्म करने के, वो बिल्कुल भी झंझट खत्म हो जाएगा। और ये देखिए दूध अच्छी तरह से मेरे एक उबाल आ चुका है और अभी से ही इसका कलर आप देख सकते हैं, कलर कितना परफेक्ट आया है। और उसके बाद आपको क्या करना है, दूध अच्छी तरह से उबल चुके हैं। 1 से 2 मिनट मैंने दूध को उबाले हैं, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं उबाला है। उसके बाद मैंने डाल दिए हैं मावा और मावा डाल के इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनती है, मैंने इसे बनाया, बहुत ही मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। और मैंने बहुत सारी ऐसी वीडियो डाल रखी है नाश्ते वगैरह की और बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है अलग अलग वैरायटी की। अगर आपको पसंद है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब चलिए उसी में से मैंने थोड़ा सा दूध अलग निकाल लिया है, 3 से 4 चम्मच के करीब, ये देखिए। और सभी दूध को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। अच्छी तरह से चीनी भी मेरे मिक्स हो चुके हैं और दूध भी अच्छी तरह से मेरे मिक्स हो चुके हैं और थोड़े से गाढ़े भी हो चुके हैं। चार से पाँच मैंने अच्छी पाँच मिनट मैंने अच्छी तरह से इसे उबाला है। ये देखिए 5 मिनट लगभग मेरे उबल चुके हैं दूध।
अब मैं डालने वाली हूँ इसमें ब्रेड के टुकड़े। ये देखिए दो ब्रेड के टुकड़े हैं, ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो ही डालना है। दो से क्या हो जाएंगे, दो डालेंगे ना तो ये दूध है बहुत जल्दी गाढ़ी हो जाएगी और icecream हमारी बिल्कुल ही दानेदार बनेगी। तो ये देखिए दो ब्रेड को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और मिक्सर में पीसने का भी झंझट नहीं है। कई बार icecream बनाते हैं और इसे मिक्सर में पीसते हैं ताकि ये बहुत ही सॉफ्ट बने। इसे कोई भी फ़ायदा नहीं है, आराम से इसे इस तरह बना के देखें, बहुत ही टेस्टी लगती है और बिल्कुल ही दानेदार मटका मलाई कुल्फ़ी की रेसिपी आपकी तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए दूध में मेरे अच्छी तरह से ब्रेड मिल चुके हैं, अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है और दूध अभी से ही बहुत ही गाढ़ा लग रहा है और कलर तो आप देख ही रहे, कलर इसका कितना परफेक्ट आया है, बिना केसर वगैरह, बिना कोई कलर ऐड किए हुए, दूध को जलाए हुए। अब चलिए इसे और भी टेस्टी और गाढ़ापन लुक देने के लिए मैं यूज कर रही हूँ देखिए मिल्क पाउडर का। अगर आपके पास है तो ले सकते हैं, नहीं तो दूध को थोड़ा सा ज़्यादा उबालना पड़ेगा। तो जो मैंने दूध अच्छी तरह से बचा कर रखे थे ना, उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच मिल्क पाउडर। मैंने बड़े चम्मच का यूज़ किया है, अगर छोटे चम्मच से ले रहे हैं तो चार से पाँच चम्मच ले सकते हैं। और इसमें एक चीज़ और मैं डालने वाली हूँ, बहुत ही सस्ती वाली चीज़ है और आराम से आपके पास रहेगी, सिर्फ एक चुटकी उसमें डालना है। तो सबसे पहले आपको उसमें मिला देने हैं मलाई, और मलाई से अच्छी तरह से दूध और मिल्क पाउडर जितने भी है ना अच्छी तरह से पहले मिक्स कर ले। अब वो जो लास्ट चीज़ है सीक्रेट वाली, मैं उसे भी डालने वाली हूँ, वो पूरा वीडियो देखिए आपको समझ में आ जाएगा, जिससे जो ये icecream है उसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये देखिए दूध में मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है मिल्क पाउडर को, इससे क्या हो जाएंगे, दूध बहुत ही गाढ़े हो जाएंगे और icecream हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही जल्दी बन जाएगी। ये प्रोसेस करने में, ये icecream बनाने में लगभग आपको पंद्रह से बीस मिनट का समय लगेगा, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है। आराम से इसे बना के रख सकते हैं। और ये देखिए दूध में सभी को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब मैं एक खास चीज़ डालने वाली हूँ जो ठेले वाले भैया हमेशा यूज करते हैं, और वो बस चुटकी भर ही आपको डालना है, इससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। तो बहुत ही सस्ती चीज़ है वो, और ये icecream का जो टेस्ट है वो कई गुना बढ़ने वाला है। तो इसे दूध की icecream हमारी तैयार हो चुकी है। अब मैं डालने वाली हूँ वो चीज़। जी हाँ दोस्तों, एक चुटकी आपको डालनी है नमक। नमक से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा और icecream बहुत ही अच्छी तरह से जमती है और इसका टेस्ट टेस्ट तो बिल्कुल ही लाजवाब हो जाएगा। और ये देखिए मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और ये देखिए बैटर मेरे तैयार हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ थोड़ी सी इलायची, चार से पाँच मैंने कूट के इलायची डाली है। और फिर मैंने डाला है काजू। काजू के टुकड़े थे मेरे पास छोटे छोटे, मैंने उसे डाला है ताकि इसमें क्रंची सा फ्लेवर आए। और ये icecream जमाने के लिए अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप क्या करें, तो आपको सिंपल से अगर डब्बे हैं तो आप स्टील के डब्बे भी ले सकते हैं, नहीं तो और भी आइडिया है मेरे पास, मैं वो भी बताने वाली हूँ। तो ये देखिए सिंपल से मेरे पास डब्बे हैं छोटे वाले, मैंने उसमें सभी को भर दिया है। और अगर आपके पास ग्लास है तो ग्लास में भी भर सकते हैं, या छोटे वाले कांच के गिलास है तो उसमें भी आप डाल के अच्छी तरह से icecream को जमा सकते हैं। तो ये देखिए डब्बे में मैंने ढक्कन लगा दिया है और इसको मैं अच्छी तरह से प्लास्टिक से रैप कर दूंगी और इसे आपको रात भर फ्रिज में छोड़ देना है। ये देखिए आज के दिन मैंने इसे डाला है और दूसरे दिन मैं अब इसे खोल के दिखाने वाली हूँ। तो इसे रात भर इसे फ्रीजर में आपको रखना है। और ये देखिए तीनों सेट मैंने दोनों सेट जितने भी थे सभी को मैं अच्छी तरह से सेट कर ली हूँ।
अब चलिए आइसक्रीम मेरी अच्छी तरह से जम चुकी है। मैंने इसे रात भर फ्रीजर में छोड़ दिया था। अब चलिए ये दूसरे दिन का ये रिव्यू है मेरा, ये देखिए वीडियो। आप आपको लेने हैं थोड़े से पानी और पानी में अच्छी तरह से पहले आइसक्रीम को डाल देने हैं डब्बे को। और ये देखिए डब्बे को डालने से क्या हो जाएँगे, थोड़े से ये मेल्ट हो जाएँगे। उसके बाद आपको सभी जितने भी है, आपको जितना आइसक्रीम अभी खोलना है, जितना खाना है, आप आराम से इसे खोल सकते हैं। तो सभी में मैंने परफेक्ट ही जमे हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए मैंने सभी को खोल के आपको दिखाया है। फिर आपको लेने हैं एक चाकू और चाकू से अच्छी तरह से आपको होल करना है। ये देखिए इसी तरह से करना है और धीरे धीरे इसे अच्छी तरह से मोल्ड करना है। बिल्कुल ही आराम से आपकी आइसक्रीम निकल जाएगी। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रीमी सी हमारी आइसक्रीम की रेसिपी तैयार हो चुकी है। अब चलिए मैं इसे थोड़ी सी डेकोरेट कर लेती हूँ। तो मैंने लिए हैं ये टूटे वाले काजू है मेरे पास और बादाम है और थोड़े से मैंने लिए हैं रोज़ के पेटल और अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। आप चाहे तो इसी तरह भी खा सकते हैं प्लेन, या फिर थोड़े से कोटेड करके इसे आप गार्निश भी कर सकते हैं। I hope ये रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो चलिए बिल्कुल ठेले वाले स्टाइल में मैं इसे अब डेकोरेट करने वाली हूँ, सजाने वाली हूँ और सबको देने वाली हूँ। तो मैं तो कैसी लगी आज की हमारी ये टेस्टी वाली आइसक्रीम? अगर अच्छी लगी है तो अभी भी एक लाइक कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।